हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, कैसे हो आप सब? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, आज इस वीडियो में बात करेंगे कि दुबई में लेबर की सैलरी कितना है। दरअसल जो लोग नए हैं और दुबई आना चाहते हैं, वो किसी एजेंट के पास जाते हैं तो एजेंट सब बड़ी बड़ी बातें करते हैं, आदमी को अग्रेसिव करते हैं और मनचाहा पैसा मांगते हैं। लेकिन तो आदमी लोगों को पता नहीं होता है कि हमारे साथ धोखा कर रहा है, जितनी सैलरी बोल रहा है उतना सैलरी रियली में मिलेगा कि नहीं मिलेगा। तो गाइस, रियलिटी में दुबई में एक लेबर को कितना सैलरी मिलता है आगे वीडियो में आपको बताऊंगा, बट आप लोग वीडियो पूरा देखिएगा। चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कर साथ में घंटी का बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि आपको वर्कर से रिलेटेड वीडियो मिलती रहे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, अभी के टाइम में एजेंट सब इतना ज़्यादा फ्रॉड कर रहे हैं बस पैसा कमाने के चक्कर में। उनको पता है कि मैं आदमी को रियलिटी बताऊँगा तो आदमी नहीं आएगा, इसलिए सब बड़ी बड़ी बातें करके आदमी को अग्रेसिव करते हैं। लेकिन तो उनको ये मतलब नहीं है कि आदमी कितना मेहनत से पैसा कमाया है, कितना मेहनत से जुटा करके एक दूसरे से कर्ज लेकर के हमको पैसा दिया है। उनको इस चीज़ से मतलब नहीं है, बस उनको पैसा कमाना है और आदमी लोगों को यहाँ पे भेज करके जॉब लगे या ना लगे उनसे उससे मतलब नहीं है, बस कैसे भी पैसा आना चाहिए। तो अभी के टाइम में एजेंट सब बहुत फ्रॉड कर रहे हैं। कल की बात है, एक लड़का है हरियाणा का रहने वाला है, हमसे इंस्टाग्राम से बात कर रहा था। तो बोला था भाई मैं दुबई आने वाला हूँ, मैं किसी एजेंट के पास गया था। वो, वो बोलता है एजेंट दुबई जाने के लिए साढ़े तीन लाख रुपये लगता है। साला लगता है कि यूरोपीय कंट्री में भेज रहा है। ठीक है, इतना पैसा साढ़े तीन लाख रुपया कोई एक आम फैमिली के लिए बहुत बड़ी बात होती है। ठीक है ना, साढ़े तीन लाख रुपया मांग रहा है बस दुबई भेजने के लिए। और दुबई आने के लिए रियलिटी में आपका पचास से साठ हज़ार रुपये लगता है, लेकिन तो एजेंट लोग अस्सी से नब्बे हज़ार लाख रुपये लेते हैं। लेकिन तो सीधे साढ़े तीन लाख रुपया बोल रहा था। मैं बोला कि आपका काम क्या है? वो बोलता है हेल्पर में, वो भी किसी शॉप में बस पैकिंग करना है, कोई भी सामान पैकिंग करना है। और मैं बोला सैलरी क्या बोला है? तो बोलता है एक लाख रुपये सैलरी है। तो आप बताइए कि दुबई में पैकिंग के जॉब में एक लाख रुपये सैलरी कोई देगा? हैं, वो भी हेल्पर में। अपने माइंड से आप सोच सकते हैं। तो गाइस, अगर आपको किसी एजेंट के थ्रू आ रहे हैं, एजेंट आपसे बड़ी बड़ी बातें कर रहा है कि एक लेबर को, आम लेबर को वहाँ पे पचास हज़ार साठ हज़ार सैलरी मिलता है, तो ये सब बिल्कुल झूठ है। आप उस एजेंट के थ्रू मत आना, आपके साथ फ्रॉड हो जाएगा। जो रियलिटी होती है वो कोई नहीं बताता है गाइस। ठीक है, आपने यूट्यूब पे कई सारा वीडियो देखे होंगे कि दुबई का लेबर साठ हज़ार सत्तर हज़ार रुपये महीना कमाता है। अरे ठीक है, कमाता है, लेकिन तो उसके अंदर काबिलियत है। एक आम लेबर थोड़ी है कि बस छः महीने एक साल काम किया और दुबई में आके साठ सत्तर हज़ार रुपये कमा रहा है। दुबई में साठ सत्तर हज़ार रुपये कमाने के लिए आपका चार से पाँच साल मेहनत चाहिए। ठीक है, काम आना चाहिए, उसके बाद आप कमा सकते हैं। एक ऐसा थोड़ी है कि बस आप जाएंगे हेल्पर में, फ्रेशर में जाएंगे तो आपको साठ से सत्तर हज़ार रुपये सैलरी मिलता है। ऐसा कुछ भी यहाँ पे नहीं है। यहाँ पे एक आम लेबर को जो सैलरी मिलता है, इंडियन मनी में बता रहा हूँ, तो पैंतीस हज़ार रुपये मिलता है, तीस से पैंतीस हज़ार रुपये मिलता है, इससे ज़्यादा आपको नहीं मिलेगा। और ये आप कभी मत सोचिएगा कि हमारी सैलरी तीस हज़ार या पैंतीस हज़ार रुपये है या छत्तीस हज़ार रुपये है तो हमारा टोटल सेविंग होगा, ऐसा कुछ भी यहाँ पे नहीं है। अगर आपकी सैलरी मान लीजिए पैंतीस हज़ार रुपये है तो आपका खाने का इंडिया का तकरीबन सात से आठ हज़ार रुपये खाने के लिए आ जाएगा। ठीक है, आप जैसा खर्चा करेंगे दस हज़ार भी आ सकता है। यहाँ के हिसाब से बताएं तो साढ़े तीन सौ दरहम, चार सौ दरहम आ जाएगा खाने के लिए, क्योंकि यहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा महंगाई है। ठीक है, तो आपका टोटल कितना बचेगा? मान लीजिए आपकी सैलरी पैंतीस हज़ार रुपये है उसमें से आठ हज़ार माइनस कर दीजिए खाने के लिए, तो आपका टोटल कितना बचेगा, सत्ताईस सौ रुपये बचेगा। ठीक है, पच्चीस से छब्बीस से सत्ताईस सौ रुपये आपका बचेगा। ये रियलिटी है, दुबई में एक लेबर को इतना ही सैलरी मिलता है। ज़्यादा से ज़्यादा आपका तीस हज़ार रुपये हो जाएगा। किसी महीने में अगर आपका ड्यूटी लंबा चला है यानी कि ओवर टाइम मिल गया तो तीस हज़ार रुपये बचेगा, इससे ज़्यादा आपका नहीं बचेगा। ये मान के चलिए कि पच्चीस से छब्बीस हज़ार सत्ताईस हज़ार रुपये आपका बचेगा, इससे ज़्यादा आप लेबर में नहीं कमा सकते। गाइस में जो मिनिमम होता है, औसतन होता है, वो मैं आपको बता रहा हूँ। ऐसा नहीं है कि आप हर महीने ऐसा ही कमाते हैं, ऐसा नहीं है। किसी महीने में तीस हज़ार, किसी महीने में बत्तीस हज़ार भी हो जाता है। ठीक है, तो काम के ऊपर भी डिपेंड करता है। ये रियलिटी ये मान के चलिए कि आपका पच्चीस हज़ार रुपये बचेगा एक लेबर में दुबई में। ठीक है, तो गाइस ये यहाँ की रियलिटी है, रियलिटी कोई नहीं बताता है। अगर आपको कोई एजेंट बोलता है, बड़ी बड़ी बातें करता है कि दुबई में लेबर की सैलरी पचास हज़ार साठ हज़ार है, तो ये सब झूठ है साला, ये सब फ्रॉड है। ठीक है, बस आपको बड़ी बड़ी बातें करके आपको अग्रेसिव कर रहा है, आपसे पैसा कमाना चाहता है। आप बताइए कि जो हरियाणा का लड़का था उसे साढ़े तीन लाख रुपये मांग रहा था दुबई भेजने के लिए, और सैलरी हेल्पर में पैकिंग के काम में एक लाख रुपये बता रहा था, तो बताइए साला कितना ज़्यादा वो फ्रॉड कर रहा था। ये रियलिटी है, बिल्कुल रियलिटी नहीं गाइस, वो सरासर झूठ बोल रहा है। तो मैं इसको बोला, वो लड़का आईटीआई भी किया है, इलेक्ट्रीशियन का काम भी हाउस वायरिंग का करता है। तो मैं बोला आपके पास इतनी ज़्यादा काबिलियत है तो आप जाकर के कुछ दिन और काम सीखिए, उसके बाद ऑफिस से इंटरव्यू देकर के आइए, मैन पावर ऑफिस से। क्या जरूरत है किसी एजेंट को साढ़े तीन लाख रुपये देने के लिए, आपका साठ से सत्तर हज़ार नब्बे हज़ार रुपये में काम हो जाएगा। ठीक है, तो गाइस आप लोग किसी एजेंट के थ्रू आ रहे हैं तो थोड़ा सोच समझ करके आइएगा, नहीं तो आपके साथ फ्रॉड भी हो सकता है। और कोई एजेंट आपसे डेढ़ लाख दो लाख रुपये मांगता है तो साला झूठ बोल रहा है। ठीक है, आपसे पैसा ज़्यादा मांग रहा है। यहाँ पे आने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा अस्सी से नब्बे हज़ार रुपये लोग लेते हैं, चार्ज करते हैं। ठीक है, तो ये गाइस यहाँ की रियलिटी है जो मैं आपके साथ शेयर किया। काफ़ी सारे दोस्त कमेंट्स कर रहे थे कि भाई दुबई में लेबर की सैलरी कितना है, तो गाइस इंडियन मनी में आप पच्चीस हज़ार रुपये सेविंग कर सकते हैं, इससे ज़्यादा आप नहीं कर सकते हैं। बहुत करेंगे तो तीस हज़ार रुपये, इससे ज़्यादा नहीं कर सकते। ये यहाँ की रियलिटी है। तो गाइस I hope कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर कर दीजिएगा ताकि और दोस्तों किसी वीडियो के माध्यम से जानकारी मिले। गाइस अगर आप हमसे बात करना चाहते हैं तो मेरी इंस्टाग्राम आईडी वीडियो मिल गई होगी, उसके थ्रू आप हमसे बात कर सकते हैं, वहाँ से हमारा मोबाइल नंबर आपको मिल जाएगा। तो नमस्कार, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई नई जानकारी के साथ। जय हिंद।